Hello students, this is Ritu Sharma, welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो Answer Upload करने का सही तरीका होता है पोर्टल पर क्या है, क्योंकि आप लोगों ने अभी नोटिस करा होगा कि जब आप पोर्टल पर Answer Upload करने के लिए गैलरी से पिक्स को सिलेक्ट करते हो ना एक साथ, तो वहाँ पे क्या होता है कि कुछ फाइल सिलेक्ट हो जाती है या कुछ नहीं होती। पोर्टल पर जाने के बाद आपको दिखेगा कि पेज नंबर सिक्स तो अपलोड हुआ है, लेकिन जो है सेवन्थ आ रहा है, उसकी जगह पे सिक्स वाला शो ही नहीं कर रहा है वहाँ पे, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से हमारा आंसर गलत सबमिट हो सकता है, जिनका हमें बहुत ध्यान रखना ज़रूरी है। आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हो कि आपने कौन-कौन से पेजेस अपलोड करे हैं, वो सही सीक्वेंस में अपलोड हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो यही सब चीज़ें डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो do subscribe and press the bell icon, ताकि आगे भी कोई वीडियो आती है मेरी आपके एग्जाम से रिलेटेड, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और इस वीडियो को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि उनकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके और उनका भी आंसर गलत अपलोड ना हो। तो फटाफट से शुरू करते हैं। अच्छा, पहले तो एक चीज़ समझो यहाँ पे कि जैसे आपने कैमरे से पिक क्लिक कर ली और आप उनको गैलरी से चूज़ करके जब पोर्टल पर अपलोड करते हो, तो काफ़ी सारे बच्चे मुझे बोल रहे थे मैम उतनी क्लियर पिक नहीं होती है वो, या आपको क्रॉप करने की भी ज़रूरत होती है ना उसको। तो बेटर होता है कि जो भी सपोज आप आंसर नंबर फोर कर रहे हो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, जैसे आप आंसर नंबर फोर कर रहे हो ना, तो उसको जो भी स्कैनर आप यूज़ करते हो ना, उसमें एक पीडीएफ के जैसे आप पीडीएफ में सारी पेजेस को कलेक्ट करते हो ना, वैसे ही इन पेजेस को आप कलेक्ट कर लो, ठीक है। और यहाँ पे इनको क्रॉप कर लो, स्कैन कर लो अच्छे से। फिर आप क्या करो, इन पेजेस को ना सिलेक्ट कर करके इन पेजेस को आप सिलेक्ट कर लो, जैसे मैंने देखो यहाँ पे किया हुआ है ना, जैसे मैंने यहाँ पे इनको सिलेक्ट करा है। जब आप इनको सिलेक्ट करते हो तो मेरे स्कैनर में तो यहाँ पे देखो ऑप्शन आ रहा होता है ये इस तरीके से सेव टू गैलरी, तो सेव टू गैलरी कर लो। तो ये जो स्कैन्ड इमेजेस होती हैं ना, यही आपकी अपलोड हो जाती हैं गैलरी के अंदर, मतलब सेव हो जाती हैं गैलरी के अंदर। फिर इनको आप ईजीली, जो कि आपकी क्रॉप भी ठीक तरीके से होती है और यहाँ पे प्रॉपर दिख भी रहा है एकदम से, स्कैन्ड इमेजेस यहाँ पे गैलरी में सेव कर लो, फिर उनको अपलोड करो पोर्टल पे, तो वो ज़्यादा बेटर है। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे क्या करते हैं कि एक एक पेज की पीडीएफ बनाते हैं, क्योंकि उनको स्कैन करनी होती है इमेजेस, तो एक एक पेज की पीडीएफ बनाने जाओगे तो कितना ज़्यादा टाइम लग जाएगा ना। तो बेटर है पहले एक पीडीएफ फाइल की तरह इन सारी इमेजेस जो होती हैं उनको कलेक्ट कर लो, फिर उनको स्कैन होने के बाद एक एक करके गैलरी में अपनी सेव कर लो, तो स्कैन्ड इमेजेस सेव हो जाती हैं। अब बात करते हैं पोर्टल पर जाने की। तो जब आप पोर्टल पर लॉगिन करते हो तो कुछ ऐसा सरफेस आपको देखने को मिलता है। ऊपर आपका रोल नंबर रहता है, यहाँ डाउनलोड पेपर का ऑप्शन आता है, उसके बाद नीचे आपको Answer Upload करने के ऑप्शन होते हैं, ठीक है। तो ये शुरू में आंसर वन अपलोड करने को दिखा रहा है। सपोज मैं आंसर वन नहीं कर रही हूँ तो मैं इसको अपलोड भी नहीं करूँगी। तो सपोज मैं क्वेश्चन नंबर फोर के आंसर्स मुझे अपलोड करने हैं, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखो पहले तो ऐड फाइल्स पर क्लिक करो, ठीक है। ऐड फाइल फाइल्स पर क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी खुल के आ जाएगी और वहाँ से आप चूज़ कर लोगे एक इमेज और इस तरीके से शो करेगा आपको वो, ठीक है। यहाँ पे वो इमेज शो करेगा, लेकिन अभी ये अपलोड नहीं हुई है, सिर्फ आपको दिखा रहा है कि ये इमेज आपने चूज़ करी है। अभी मैंने एक ही इमेज चूज़ करी, राइट। एक एक करके करेंगे हम यहाँ पे, यही सही तरीका है, क्योंकि जब हम इकट्ठी करते हैं ना तो उसमें आगे पीछे हो जाती हैं इमेजेस या कुछ इमेजेस सिलेक्ट होके ही नहीं आती हैं वहाँ पर। फिर यहाँ साइड में ये जो ब्लू ऑप्शन आ रहा है ना, इस पर आप क्लिक करोगे तो जब आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर तो ये कुछ इस तरीके से अपलोड होके आ जाएगी, है ना। वो ब्लू पूरा यहाँ पे फिल होके आ जाता है इस तरीके से, और ये फिर जब आपकी अपलोड हो जाती है तो ये डिलीट का ऑप्शन दिखाने लगता है। That means आपकी फर्स्ट इमेज ठीक से यहाँ पर अपलोड हो गई है, लिखा भी है कि फाइल अपलोड सक्सेसफुली, ठीक है। उसके बाद आपको सेकंड इमेज क्लिक करनी है ना, तो आप दोबारा से यहाँ पर ऐड फाइल्स पर क्लिक करो, ठीक है। ये आंसर फोर का ही ऐड फाइल्स लिखा हुआ है, इस पर जब आप क्लिक करोगे यहाँ पे तो दोबारा से आपकी फाइल चूज होके आएगी वहाँ पे। Then वो ब्लू वाला ऑप्शन जो आ रहा था वो आएगा, फिर then उसको आप उस ऐसे ही अपलोड कर दो, ठीक है। यानी कि सेकंड फाइल भी अब आपकी अपलोड हो गई। ऐसे ही एक एक कर कर जितनी फाइल्स आपको अपलोड करनी है उतनी अपलोड कर दो। देखो यहाँ पे मैंने कितनी सारी फाइल्स आंसर नंबर फोर के अंदर ही अपलोड की हैं। तो जब आपकी सारी फाइल्स जितनी भी आपको एक आंसर के अंदर अपलोड करनी है वो अपलोड हो जाएं, और यहाँ से आप चेक भी कर सकते हैं कि आपने कौन कौन से पेजेस अपलोड किए हैं, वो ठीक से हुए हैं या नहीं। लाइक जैसे कि आपका ये वाला फर्स्ट है मेरा, ठीक है, अपलोड सक्सेसफुली जहाँ पे लिखा है, मैं इस पर टच करूँगी तो ये मेरा पेज खुल के आ जाएगा कि मैंने कौन सा पेज यहाँ पे अपलोड हुआ है। तो आप देख लो आपका फर्स्ट पेज ही यहाँ अपलोड हुआ है या नहीं। फिर आप सेकंड पर क्लिक करो तो वो पेज खुल के आ जाएगा। फिर आप देख लो कि आपका जो पेज सेकंड नंबर पर अपलोड होना था वही अपलोड हुआ है या नहीं। ऐसे कर करके आप सारे पेजेस जो भी अपलोड कर रहे हैं ना, आप उनका सीरियल नंबर चेक कर सकते हैं वो ठीक से अपलोड हुए हैं या नहीं। Then आप सेकंड आंसर जो भी आपको चूज़ करना है, यहाँ पे फोर्थ मैंने जैसे किया है, फर्स्ट आप चार क्वेश्चन तो आपको करने ही होते हैं या कभी कभी तीन करने होते हैं, तो वो जितनी भी अपलोड करनी है अपलोड कर दो। सब फाइल जब आपकी अपलोड हो जाए तो आप नीचे की तरफ देखते हो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है प्रीव्यू एंड सबमिट रिस्पॉन्स का ऑप्शन आता है, ठीक है। जब ये ऑप्शन आता है इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं फिर कुछ ऐसा पेज खुल के आता है जहाँ पे आपसे पूछता है कि have you uploaded your answer successfully, मतलब सारे आंसर्स आपने अच्छे से अपलोड कर लिए हैं, देख लिए हैं, तो फिर आप ओके पर क्लिक करो, ठीक है। फिर जब आप ओके पर क्लिक करते हो तो अगेन यहाँ पर इस तरीके से खुल के आ जाता है आपने किसमें कौन कितनी इमेजेस अपलोड करी हैं, कौन सा आंसर आपने अपलोड नहीं करा, इस तरीके से आपको यहाँ पर ये दिखा देता है, राइट। फिर इसी पेज पर जब आप ऊपर को क्लिक कर स्लाइड करोगे, इसको नीचे की तरफ जाओगे ना इसी पेज के ऊपर, तो यहाँ पे आपसे पूछता है कि एग्री एंड सबमिट रिस्पॉन्स, क्या आप एग्री हैं इस रिस्पॉन्स को सबमिट करने के लिए। तो अब आप एग्री हैं तो ऑब्वियसली आप एग्री पर क्लिक करेंगे। एग्री पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप करते हो तो फिर ये अगेन पूछता है कि are you sure you want to submit this page, तो आप ओके पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक करने के बाद then आपका ये वाला पेज शो होके आता है जिस पर ये बताता है कि answer sheet submitted successfully, confirmation mail send to your registered email, और यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी लिखी रहती है जिस पर ये ईमेल भेजा गया है।
तो इस तरीके से जब आप एक एक इमेज सिलेक्ट करके, मतलब पहले ऐड फाइल्स पे गए, एक इमेज सिलेक्ट कर ली, फिर दूसरे, फिर जब वो सक्सेसफुली अपलोड हो गई तो फिर वहाँ से दोबारा ऐड फाइल्स पर जाओ, फिर दूसरी इमेज सिलेक्ट करो। इस तरीके से जब आप करते हो तो आपकी कोई भी गलती नहीं होगी। और वहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो अपना, जब सारी वहाँ पे अपलोड हो जाती है ना इमेजेस, तो वहाँ पे एक एक फाइल को खोल के आप चेक भी कर सकते हो कि आपके स्टेप बाय स्टेप सारे पेजेस जो हैं सीरियल वाइज अपलोड हुए हैं या नहीं हुए हैं। और अच्छा, एक और बात थी यहाँ पे कि अगर ये लिखा आ गया ना, दैट मीन्स आपका Answer Submit हो गया है, फिर चाहे आपके पास ईमेल आए या ना आए, क्योंकि कभी-कभी सर्वर प्रॉब्लम होती है, इतने सारे बच्चे ईमेल कर रहे होते हैं तो कभी-कभी नहीं आ पाता हमारे पास ईमेल। ओके, तो अगर ये लिखा आ गया दैट मीन्स आपका आंसर सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, कोई डरने वाली बात नहीं है, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। आई होप जितने भी आगे आपके पेपर रह गए हैं उनमें आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। I know काफ़ी सारे बच्चों के अभी तीन चार पाँच पेपर रहते हैं, तो जो गलतियां पहले हुई हैं आई होप कि वो आगे नहीं होंगी और आप सक्सेसफुली अपने आंसर्स को अपलोड कर पाएंगे। तो इस वीडियो को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा। Again do not forget to subscribe and press the bell icon. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.